प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने एम आर एस Study परिवार में। तो डियर, यहाँ पे आज हम लोग अगला पार्ट डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपका 2021 का पेपर का आपका होने वाला है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन दिया गया है कि identify and explain two way in which an employee attitude can influence his और हर जॉब परफॉर्मेंस। वह एटीट्यूड बताना है जिसके कारण से किसी भी एम्प्लॉय का जो जॉब परफॉर्मेंस है, काम करने की जो क्षमताएं होती है, है ना, वो आपका अफेक्ट होता है या इन्फ्लुएंस होता है। तो ऐसे कई सारे आपके, अ, हैं, लेकिन यहाँ पे जो आपको बतानी है वो दो ही बतानी है। और क्वेश्चन कितने नंबर के आएंगे? 14 नंबर के। तो आपको पॉइंट समझने के बाद आपको उसको इलेबोरेट करना आना चाहिए। जितना ज़्यादा आप इलेबोरेट कर पाएंगे उतना ही बेटर आपके लिए ये चीज़ें जो है हो जाएगी। ठीक है, तो employees attitude can significantly impact their job performance on various way. कई सारे तरीके हैं जिसमें दो एग्जाम्पल है। पहला है job satisfaction. An employees job satisfaction can influence their job performance. Obviously अगर मान लो कि आ-, आप जो है अभी पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, आप ये मत देखो काम को लेकर, आप अभी पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई में अगर आपको मन नहीं लग रहा है, सेटिस्फाई नहीं हो रहे हो जो आप पढ़ रहे हो उससे, क्या आपको उसमें मन लगेगा? क्या आप उसको अच्छे से करोगे? क्या उसमें आप 100% दोगे? नहीं, वो पॉसिबल ही नहीं है, संभव ही नहीं है। लेकिन अगर उसमें आपका मन लगने लगे तो क्या आप उसमें 100 का 110% भी देने के लिए तैयार रहोगे। मतलब आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करोगे कि उसको अच्छे से किया जा सके। तो वही यहाँ पे भी है। कोई भी इंसान जब नौकरी करने जाता है ना, तो नौकरी करने जाता है तो वो सेटिस्फैक्शन खोजता है। एज ए इंजीनियर आप जब एक साल के बाद आप यहाँ से निकल जाओगे अपने कॉलेज से, तो आप भी नौकरी ढूंढोगे, नौकरी ढूंढोगे, कभी 10,000 का नौकरी मिलेगा, कभी 15,000 का नौकरी मिलेगा, कभी 20,000 का नौकरी मिलेगा और कभी 50,000 का नौकरी मिलेगा। तो आप खुद सोचो कि जहाँ पे 10,000 मिल रहा था वहाँ पे आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा कि जहाँ पे 50,000 है वहाँ पे आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा। Obviously money makes important factor for your job satisfaction. आपको काम को लेकर तभी सेटिस्फाई होगे जब आपका डेली का नीड्स जो है वो आपका फुलफिल हो जाएगा तभी।
वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है, if an employee is satisfied with their job they are more likely to perform well and feel motivated to improve their performance. On other hand if employees is dissatisfied with their jobs they may feel demotivated which can lead to poor job performance. वही चीज़ें जो मैंने बताया वही आपका वो है यहाँ पे। Job satisfaction is also linked to employee retention, meaning that is, uh, that a satisfied employee is more likely to stay in their job, which can beneficial for organization. Obviously जब आपको दस हज़ार मिल रहा था और कोई ऑर्गेनाइजेशन में आपको बीस हज़ार रुपया दे रहा है, तो ऑब्वियसली आप चाहिएगा कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़कर हम क्या करें, दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में जाएं। क्यों? क्योंकि पहला तो आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे थे उसमें पैसा भी कम था और आपको सेटिस्फैक्शन भी नहीं मिल रहा था। जब आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा, है ना, आप संतुष्ट नहीं रहिएगा अपने काम को लेकर, तो ऑब्वियसली आप काम को छोड़कर दूसरे जगह जाना चाहिएगा, है ना, उस ऑर्गेनाइजेशन को आप लीव करना चाहिएगा, इग्नोर करना चाहिए, यार छोड़ अभी जब तक ये चल रहा है चलने दो, अगर कोई बेनिफिट आता है तो उसको जो है हम बेटर कर पाएंगे। तो इसलिए जो है एम्प्लॉय रिटेंशन जो है घटता है अगर जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं है, माने डिससेटिस्फाई अगर कोई इंसान है तो उस कंडीशन में, ओके। और अगर मोटिवेटेड है मतलब सेटिस्फाई है, तब तो कोई अगर करोड़ों रुपया दे देगा उसको अगर दस हज़ार में ही सेटिस्फैक्शन मिल रहा है तो दस हज़ार को ही जो है कोशिश करेगा कि उस पर बना रहे ऑर्गेनाइजेशन में, जिससे जो है हर ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट होता है। और ऑर्गेनाइजेशन भी जानता है कि किसको हमको ज़्यादा बेनिफिट देनी है, किसको कम बेनिफिट देनी है, क्योंकि जो सेटिस्फाइड रहेगा ना वो काम अच्छे से करेगा, और जब काम अच्छे से करेगा तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन का हेड रहेगा वो उसको हमेशा ध्यान में रखते हुए काम करता है। उसके बाद दूसरा आता है आपका work ethics. Employees work ethics can also affect their job performance. Job performance जो है वर्क एथिक्स को भी जो है क्या करता है, अफेक्ट करता है। मतलब आपके पास जॉब करने जब आप जा रहे हैं तो उसका परफॉर्मेंस करने के लिए कम मतलब पूरा करने के लिए कोई भी काम को आपका वर्क एथिक्स क्या है, An employee with strong work ethics is likely to motivate to work hard and produce quality work. देखो होता क्या है ना, जब भी आप काम करने जाते हो तो इथिक्स क्या है, आपका एक तरीके से बिहेवियर है, है ना, आपका सोच है कि आप कैसे काम को करोगे। अपने सीनियर के साथ रिस्पेक्ट करना, जूनियर को प्यार से बोलना, है ना, सत्य और निष्ठा के साथ काम करना, तो ये सभी जो है इथिक्स है, है ना। आपकी वैल्यू एक तरीके से आपकी वैल्यू को बताता है कि आप कैसे इंसान हो। ओके, तो अगर आप इथिकल रहोगे तो डेफिनेटली आप मोटिवेटेड रहोगे, और जब आप मोटिवेटेड रहोगे तो आप वर्क में क्वालिटी बनाओगे और हार्ड वर्क भी करोगे, क्योंकि आप सत्य निष्ठा के साथ आप क्या कर रहे हो, काम कर रहे हो। तो आप जब इंटीग्रिटी के साथ काम करते हो तो डेफिनेटली आपका जो रिजल्ट भी मिलता है वो भी बेस्ट मिलता है। They also, they are also likely to take initiative and proactive in solving problems, है ना, प्रॉब्लम सॉल्व करने में हमेशा उत्सुक रहता है। बट वही अगर कोई एम्प्लॉय है जो पुअर वर्क एथिक्स है तो वो लेस मोटिवेटेड रहेगा, कोई हार्ड वर्क वगैरह नहीं करने वाला, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, डेडलाइन अगर 10 तारीख बोला गया, 10 तारीख को आपको कंप्लीट करना है तो ये कंप्लीट करेगा 12 तारीख को, मैंने उसको डेडलाइन का कोई फिक्र नहीं, बस काम कर रहे हैं ना जी, आप मुझे काम दे दिए हैं ना, हम आपका काम कंप्लीट कर देंगे, कितना दिन में कंप्लीट करेंगे, कैसे करेंगे, इसका कोई गारंटी नहीं, बस आपका काम कंप्लीट कर देंगे, बस यही एक संतावना मिलेगा। तो हमेशा जो है आ, क्या कर रहना चाहिए, वर्क एथिक हाई होना चाहिए हर इंसान का, तभी जो है काम ऑन द टाइम और सही काम होगा। और अगर कोई प्रॉब्लम आता भी है तो उसको सॉल्व करने के लिए हमेशा एम्प्लॉय क्या रहेगा, एक्टिव रहेगा। ओके, तो it is essential for organization to recognize the impact of employees attitude on job performance and take steps to promote positive attitude and job satisfaction may their employees. This can be achieved by providing opportunities for growth and development, creating a positive work environment, offering competitive compensation and benefits packages, and recognizing employees achievement and contribution. इस तरीके के प्रोग्राम वगैरह किए जाते हैं, अलग-अलग चीज़ें, ताकि जो है जो भी एम्प्लॉय है उसका रिटेंशन बना रहे। और रिटेंशन कब बनेगा भाई?
जब उसको काम करने को लेकर सेटिस्फैक्शन मिलेगा, काम करने को लेकर सेटिस्फैक्शन ही नहीं मिलेगा तो वो कैसे पूरा करेगा भाई, कि नहीं पूरा कर पाएगा ना, संभव ही नहीं है। तो हमेशा ये चीज़ें करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका outline three measures for effective time managing context of work place. जहाँ पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पे आप को इफ़ेक्टिव टाइम मैनेजमेंट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका है प्रायोरिटाइजेशन। आपको जो ज़रूरी काम है उसको क्या करना होगा, सबसे पहले करना होगा। तो prioritization is the one of the most या important measures for effective time management. Effective time management अगर आपको करनी है तो आपको प्रायोरिटाइजेशन देना होगा कि सबसे पहले किस काम को हमें करना ज़्यादा ज़रूरी है। जो प्रायोरिटाइजेशन है ये इन्वॉल्व करता है identifying and organising task according to their level of importance and urgency. कौन सा काम ज़रूरी है और कौन सा काम ज़्यादा अर्जेंट है। एक ज़रूरी होना और एक अर्जेंट होना दोनों में बहुत फ़र्क है, है ना। कई बार क्या होता है कि इम्पॉर्टेंट तो है लेकिन अर्जेंट भी है, कई बार होता है कि इम्पॉर्टेंट नहीं है लेकिन अर्जेंट है, है ना। तो इस तरीके से आपको क्लासीफाई करने होंगे कि इम्पॉर्टेंट कौन सा है, अर्जेंट कौन सा है, है ना। इस बेसिस पे आपको जो है एक लेवल वाइज आपको क्या करने होंगे, आपको अपने टास्क को डिवाइड करना होगा और डिवाइड करने के बाद आपको जो है उस पर वर्क करना होगा। It is essential to start with most important task and work your way down the list. This helps to ensure the critical task are completed first, reducing the risk of missing guidelines and causing delay, है ना। रिस्क लेने में रिड्यूस करना, है ना। साथ ही साथ डेडलाइन जो भी काम है वो डेडलाइन पे से पहले काम करना। मतलब आप सिंपली कहो कि अगर आप टास्क को प्रायोरिटाइज कर देते हो तो आप काम को ऑन द टाइम कर सकते हो, किसी तरीके का कोई डिले नहीं होगा और आपको जो है लास्ट टाइम में एक जो बेचैनी होती है ना, वो बेचैनी भी जो है आपके माइंड में नहीं रहेगा कि यार मैंने ये काम नहीं किया है, अगर मैं नहीं करूँगा तो मेरा ये लॉस हो जाएगा। इस तरीके की जो बेचैनी होती है वो बेचैनी आपके अंदर नहीं होगा अगर आप अपने काम को प्रायोरिटाइज कर देते हो तब।
दूसरा आपका तरीका है टाइम ब्लॉकिंग। ये अनदर इफेक्टिव मेजर्स है टाइम ब्लॉकिंग। इसमें क्या होता है कि scheduling a specific time slot for different task और एक्टिविटीज़। इसमें क्या होता है कि मान लो कि आपको अभी क्या करना है, अभी आपको आ, आपने डिसीजन लिया कि मुझे जो है Soft Skills जो है को क्या करना है, आ, 2021 का पेपर को पूरा कंप्लीट करना है, है ना। आपने ये डिसीजन ले लिया, लेकिन आप सिर्फ डिसीजन ले लेने से थोड़े ना होगा, आपको एक टाइम देना है कि भाई 2021 का जो Soft Skills का जो पेपर है इसका मैं तीन घंटे के अंदर इसको सॉल्व कर लूँगा, है ना। तो आप क्या कर दिए, टाइम को बॉन्ड कर दिए, बांध दिए टाइम को कि भाई मुझे इतना देर में ही काम करना है, इससे ज़्यादा लेट हुआ तो वो टाइम जो है गड़बड़ हो जाएगा। तो मतलब टाइम को आपको बाउंड कर देना है, इसमें सिंपली यही बोला जा रहा है, यानी टाइम को ब्लॉक कर देना है, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ना, इससे पहले हो जाए अच्छी बात है, बाद में नहीं होना चाहिए। By allocating a specific amount of time for each task, employees can better manage their time and avoid their distracted or interrupted by other tasks. This approach can also help to ensure that all tasks are completed within the allocated time frame. Obviously, जब आप टाइम को बॉन्डिंग कर देते हैं कि भाई मुझे जो है इसी टाइम बॉन्डिंग के बीच में क्या करना है, काम कर लेना है, तो आपके आसपास कई सारे डिस्ट्रैक्शन आएंगे, कई सारे इंटरप्ट करने वाले लोग आएंगे, कई सारे टास्क आएंगे आपके माइंड में, दिमाग में, लेकिन आपको उस टास्क को भूल जाना है। क्यों भूलना पड़ेगा? क्योंकि आपने जो है टाइम लिमिट कर दिया है कि मुझे इस इतने टाइम के अंदर ही जो है हमें काम को कंप्लीट करना है। तीन घंटे में अगर किसी का फ़ोन भी आ जाएगा तो भी आप उसे इग्नोर कर दोगे या काट दोगे, लेकिन आप पहले आपको प्रायोरिटाइज क्या है, पहले जो प्रो काम के लिए टाइम बाउंडिंग किए हैं वो ज़रूरी है। तो कोई भी काम के लिए आप अगर टाइम बाउंड कर देते हैं और उस बीच में नहीं होता है तो फिर बेचैनी स्टार्ट होगा, तो आपको बेचैनी ना हो इसलिए आप उस काम को पहले करोगे। ओके, इसके बाद है दूसरा, आ, तो हो गया। तीसरा जो तरीका है इफेक्टिव टाइम मैनेजिंग का किसी भी वर्क प्लेस पे, वह है delegation. Delegation task is another team member is also an effective way to manage their work in work place, है ना। वर्क को वर्क प्लेस पे टाइम के साथ जो है मैनेज करता है। It involves identifying task that can outsourced और other who are better suited for the job. Delegations में क्या होता है कि आपको आ, कोई भी काम को इफेक्टिवली टाइम मैनेज करना है तो कोई भी काम के लिए हर इंसान परफेक्ट नहीं होता है, है ना। जैसे हर जॉब के लिए हर इंसान परफेक्ट नहीं होता है, उसी तरीके से हर काम के लिए हर इंसान सही नहीं होता है। तो जो इंसान बेटर तरीके से किसी काम को कर सकता है उसी को आप अपॉइंट कर लो, ताकि टाइम आपका बच सके। क्योंकि आप पहले जब स्टार्ट करोगे तो आपको कई सारी गलतियाँ होंगी आपसे, जो कि अनअवॉइडेबल होगा, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते, गलतियाँ होंगी जिसे आप अवॉइड नहीं कर पाओगे। तो उस कंडीशन में आपको जो है उस व्यक्ति को रिप्रेजेंट कर देना है जो उसके बारे में ज़्यादा जानता है, तो वो काम को पहले कर के दे देगा, ऑन द टाइम करके दे देगा। तो इस तरीके से जो है भी आप टाइम को क्या कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। This is not only free up time for employees to focus on more critical task, but also ensure the tasks are completed efficiently and effectively by those the appropriate skills and expertise. जिसके पास स्किल्स है, एक्सपर्ट है, उस काम को लेकर उसको दे देंगे तो वो जल्दी काम करेगा और इफेक्टिव काम करेगा। Effective delegation also require clear communication, trust in your team members abilities. Obviously आप अगर टीम मेंबर में काम कर रहे हो और आपको किसी को, अ, जो है काम देना है, सौंपना है, तो आपको उस पर विश्वास रखना होगा। ये ना कि आज काम दिए और कल उसको हुरना स्टार्ट कर दिए कि भाई तुम काम काहे नहीं कर रहे हो। अरे वो एक्सपर्ट है, वो अपना काम कर देगा। आप टाइम बॉन्डिंग दिए हो ना उसको, उसको आप टा-, टास्क का प्रायोरिटाइजेशन दिए हो ना कि इतना दिन के अंदर काम कर लेना है, तो वो कर देगा। उस फील्ड से वो एक्सपर्ट है, वो अपना काम कर रहा होगा अपने तरीके से। आपको रोज़ रोज़ उसको जो है हुर पेच करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई तुम ये काम क्यों नहीं कर रहे हो। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे stage of group information in soft skill. Soft skill में क्या स्टेजेस होते हैं ग्रुप फॉर्मेशन के? The stages of group formation in soft skill development depends on the specific context and purpose of group. है ना, ग्रुप का क्या पर्पस है, किस पर्पस के लिए आप ग्रुप बनाना चाह रहे हैं, उसके बेसिस पे हमारा ग्रुप फॉर्मेशन का जो स्टेजेस होते हैं वो क्या होता है, डिपेंड करता है। जनरली, अ, हम लोग बोलते हैं कि देयर कई सारे स्टेजेस होते हैं ग्रुप फॉर्मेशन के, जो कि सबसे पहला है फॉर्मिंग। इस ये जो है इनिशियल स्टेज होता है ग्रुप मेंबर्स का, are getting to know each other and establishing relation, है ना, एक दूसरे के बारे में जानना जितने भी ग्रुप मेंबर्स हैं और अपना एक रिलेशन बनाना। This is often characterized by polite and caution behaviour, है ना, सावधान वाला बिहेवियर होता है और पोलाइट एकदम प्यार से, इतना प्यार से तो बाबू सोना भी नहीं करते हैं। उसके बाद आपका होता है स्टॉर्मिंग। स्टॉर्मिंग में क्या होता है कि जैसे ही ग्रुप मेंबर बन गए कि ये ये हमारा ग्रुप मेंबर है, become more comfortable with each other. तो जैसे ही आप ग्रुप मेंबर बन गए, है ना, और या आपका ग्रुप बन गया, आप सभी से अपना परिचित कर लिए, आप अपने बारे में सभी को बता दिए, सभी के बारे में आप जान लिए, तो उसके बाद आप उनके साथ काम करने को लेकर आप कंफर्टेबल फील करोगे, है ना। ऐसा नहीं है कि आप उसके साथ एक जोर ज़बरदस्ती वाला जो है ग्रुप बना दिए, नहीं, वैसा काम नहीं ज़्यादा दिन टिकेगा। Different ideas in opinions and ideas may arise leading to conflict and tension within group. अगर बहुत ज़्यादा ओपिनियन अलग अलग आ रहे हैं तो डेफिनेटली उसमें जो है कन्फ्लिक्ट डेवलप होगा और ग्रुप में टेंशन भी होगा अगर आप कंफर्टेबल तरीके से नहीं रहते हो तो। उसके बाद है नॉर्मिंग। नॉर्मिंग जो स्टेज होता है इसमें क्या होता है कि कुछ गाइडलाइंस और नॉर्म्स जो है बताए जाते हैं बिहेवियर का, ताकि जो कन्फ्लिक्ट हो रहा होगा या जो कोलैबोरेशंस होंगे उसमें एक इफ़ेक्टिवनेस देखने को मिले, है ना, एक बेटर रिजल्ट जो है देखने को मिले, तो वो आपका जो है यहाँ पे होता है। उसके बाद है आपका परफॉर्मिंग। परफॉर्मिंग में क्या है या मान लो कि कोई काम दे दिया गया ग्रुप को एक साथ काम करने के लिए, तो आपको एक कॉमन गोल पे क्लियर रोल के साथ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ अपना काम करना होगा। उसके बाद है एड एडजर्निंग। एडजर्निंग में क्या होता है कि this this final stage occurs when group has completed its task और गोल। जब कोई किसी ग्रुप मेंबर को, है ना, टास्क दिया गया और उस टास्क को क्या कर लेता है, पूरा कर लेता है, और जो टाइम लिमिट दिया गया, मतलब जो भी कंडीशन दिए गए थे, जो जो भी गाइडेंस दिए गए थे, उस गाइडेंस के अंदर अगर कोई काम कर लेता है तो उस कंडीशन में हम लोग जो है उसको एडजर्निंग कहेंगे। तो ये स्टेजेस आपके जो है होते हैं ग्रुप फॉर्मेशन का, यानी stages of group in soft skill में जब भी ग्रुप बनाते हैं तो इन स्टेजेस को हम लोग फॉलो करते हैं। आई होप कि आज का सेशन आपको समझ में आया हो। अगर कोई डाउट्स आता है तो आप चैट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you.